नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। देवादिदेव शनिदेव का अद्भुत दिन है, शनिवार का दिन है और हर घर में सरसों का तेल का दीपक जलना चाहिए Shani भगवान के नाम से। और ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करने से जीवन खुशियों से भरा रहेगा। बहुत से लोगों ने कहा कि daati maharaj जीवन की समस्याओं का हल बताइए। मित्रों और मेरे साथियों और मेरे अपनों, आप स्वयं जितना अच्छी तरह समझेंगे, शांत और सुखी रहना उतना ही सहज हो जाएगा जीवन में समस्याओं का समाधान। सभी समस्याओं का हल आपके पास है, बस आपको अपने पास आना है। शांत मन के साथ आपको अपने साथ थोड़ी देर रहना है, सब, सभी समस्याओं के समाधान स्वतः ही आपको मिल जाएगा। थोड़ा सा शांत होइए और अपने साथ बैठिए, देखिए कैसे आपको समस्या का समाधान मिलता है। नमो नारायण। बहुत से लोगों ने कहा daati maharaj बिना वजह का भय है, बिना वजह का भ्रम है और भ्रांति है। भय, भ्रम और भ्रांति देवादिदेव शनिदेव की कृपा से तुरंत निवारण होता है भाई, तुरंत निवारण होता है। आज शनिवार का दिन है और आपको अनावश्यक भय, भ्रम, भ्रांति से परेशान होना पड़ रहा है तो प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान शनिदेव के चरणों में सरसों का तेल का दीप जलाकर उसमें सात रेसे केसर के डाल दीजिए और सात दाने उड़द के। अपने घर में दीपक जलाई या भगवान शनिदेव के श्री चरणों में जाके जलाई, ये करके देखेगा राहत मिल जाएगी। नमो नारायण। कुछ मित्रों ने कहा कि कारोबार में वृद्धि के लिए कुछ उपाय बताइए, थोड़ा सा इंतजार। बात करते हैं आज के पंचांग की। वैशाख शुक्ल पक्ष की दशमी, विक्रम संवत दो हजार अठहत्तर, ज्येष्ठ मास की नौ प्रविष्ट है, सक्षम उन्नीस सौ तैंतालीस ज्येष्ठ एक, तद अनुसार शनिवार बाईस मई सन दो हजार इक्कीस, प्रातःकालीन नक्षत्र उत्तर फाल्गुन नक्षत्र, चंद्रमा कन्या राशि में और प्रातःकालीन लगन वृषभ लगन, लगन में चार ग्रह, चतुर्ग्रही योग है, सूर्य बुध शुक्र और राहु। चंद्रमा कन्या राशि में, मंगल मिथुन राशि में, बृहस्पति कुंभ राशि में, Shani मकर राशि में और केतु वृश्चिक राशि में। यह है ग्रहों का भ्रमण काल। और बात करते हैं आज के राहु काल। आज का राहु काल प्रातः नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक है और बाईस मई को एकादशी है भाई, मोहिनी एकादशी। और एकादशी में अद्भुत कृपा बरसती है नारायण की।
इसलिए गोदान जरूर करना चाहिए, गायों को चारा देना चाहिए, गायों को रोटी देना चाहिए, गरीब को भोजन कराना चाहिए, ये बहुत जरूरी है। ले जाता हूं नक्षत्र विज्ञान की दुनिया में क्या कहते हैं आप सभी के ग्रह नक्षत्र आप सभी के लिए बात करूंगा आप सभी की राशि फल की। और सबसे पहले मेष राशि लेने उससे पहले जिनका आज जन्मदिन है या फिर शादी की सालगिरह है, तो Daati Maharaj की ओर से हृदय से शादी की सालगिरह और जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, SHANI भगवान की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। आज आपका जन्मदिन है और शादी की सालगिरह है, तो संपूर्ण जीवन की परेशानी के निवारण के लिए आज के दिन किसी भी गौशाला में श्रद्धा अनुसार या सात किलो जौ का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। और जब भी जीवन में कोई परेशानी आए, रविवार के दिन श्रद्धा अनुसार जो गौशाला में दान करिएगा, आपके सारे कष्ट मिटेंगे। नमन। और अब बात करते हैं आपकी राशि पर। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों गोचर उत्तम है, समय ठीक है। आसपास का पड़ोस, मित्र, रिश्तेदार, साथी, कर्मचारी, बॉस, राजनीतिक, माता पिता, इन सब का आज सहयोग बड़ा अच्छा रहेगा। आपके किए गए प्रयासों से कारोबार की क्षमता बढ़ेगी और कारोबार में धन वृद्धि के अवसर मिलेंगे और आपका आत्मबल बढ़ेगा। सफलता की वजह से आपका मनोबल अच्छा रहेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, परिवार का सुख प्राप्त होगा, परेशानी से मुक्ति मिलेगी। और आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, तो आज का दिन आपके लिए लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। क्या करें? थोड़ा सा सामाजिक सरोकार बढ़ाइए, बहुत जरूरी सामाजिक कार्यों पर ध्यान देना। क्या ना करें तो स्वजनों पर शंका नहीं करें। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार गुड़ सफाई कर्मचारी को दान में दीजिएगा। मेष राशि वालों सारे कष्ट मिटेंगे। नमन बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों गणना ये संकेत कि प्रयासों से सफलता मिलेगी और प्रयास सार्थक होंगे। परिश्रम और मेहनत का उत्तम फल प्राप्त होगा और परिवार का साथ मिलेगा। संतान को लेकर जो परेशानी, उस परेशानी से मुक्ति मिलेगी। अध्यात्म रुझान बढ़ेगा, संतों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। जिस तरह के घर योगा हुए हैं, विद्यार्थियों को, युवाओं को आज शिक्षा के क्षेत्र में पूर्ण सफलता हासिल होगी, प्रयास सार्थक होंगे और माता पिता का सहयोग अच्छा रहेगा। जिस तरह के घर योगायोग है, बस बुजुर्गों की सलाह पर ध्यान देना है और खान पान के प्रति लापरवाही नहीं रहना, तो सब कुछ ठीक है। क्या करें? पारिवारिक जीवन में अनुकूल बनाने के लिए आज थोड़ा सा एक कदम अपनों की ओर आपको बढ़ाना होगा। पारिवारिक जीवन खुशियों से भरा रहे, परिवार आपके साथ खड़ा रहे, परिवार की तरफ एक कदम पहले आपको बढ़ाना पड़ेगा, सारा दिन खुशियों से बीतेगा। क्या ना करें? कार्यक्षेत्र में कोई लापरवाही नहीं करें। क्या उपाय करें? वृषभ राशि वालों यदि सामर्थ्यवान है तो आज भगवान शिव के शिवलिंग पर दही से अभिषेक करें, नहीं तो श्रद्धानुसार दही किसी गरीब निर्धन कंजक को दान में दीजिएगा, कष्ट मिटेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों चंद्रमा चौथे भाव से गोचर कर रहा है और गणनाओं में आज अनुकूलता का संकेत नहीं नजर आ रहा, गोचर अनुकूल नहीं है।
गोचर ये संकेत दे रहा है कि आज पारिवारिक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। गृहस्थी में तनाव है, शारीरिक और मानसिक थकान भी है। गोचर ये संकेत दे रहा है कि आज सावधानी अपेक्षित है। भूमि, भवन, वाहन में पूंजी निवेश नहीं करें और परिवार को थोड़ा सा समय दें, क्योंकि आज कार्य स्थिति आपके नियंत्रण से बाहर होने की वजह से नुकसान हो सकता है। क्या करें? कानून के दायरे में रखे काम करें। क्या ना करें? धन धन और समय का दुरुपयोग ना करें। उपाय क्या करें? आज किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को हरी चीजों का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमो नारायण। बात करते हैं शुभ टाइम की। आज का शुभ समय है प्रातः छह बजे लेकर साढ़े सात बजे तक। इस दौरान किया गया कार्य अच्छा रहता है। नमो नारायण। और बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत। चंद्रमा मनो अनुकूल सफलता का संकेत दे रहा है। गोचर अनुकूल है, गोचर शुभ है। सरकार के मामलों को लेकर, प्रशासनिक कामों को लेकर, नौकरी को लेकर, व्यवसाय को लेकर आज आप भाग्यशाली रहेंगे। आपकी परेशानी का निवारण होगा, कार्य में सफलता मिलेगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे और दिन अच्छा बीतेगा। आज कार्य, व्यवसाय, नौकरी सब में उन्नति का अवसर प्राप्त होंगे। उच्च अधिकारियों को सहयोग मिलेगा, भूमि, भवन, वाहन का लाभ प्राप्त होगा और दिन अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए, युवाओं के लिए, कलाकारों के लिए और खिलाड़ियों के लिए आज शुभता का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें? परिश्रम और लगन से कार्य में जुटिए, सफलता जरूर मिलेगी। क्या ना करें? कार्य की गोपनीयता भंग नहीं करें। क्या उपाय करें? आज दूध से बनी सफेद मिठाई कंजकों को दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों गोचरीय संकेत रहे कि स्व प्रयासों से कार्यों में सफलता मिलेगी। धन संबंधी मसले हल होंगे, नौकरी में अनुकूलता आएगी और व्यवसाय में सफलता मिलेगी। बस खर्चों पर नियंत्रण रखना बहुत जरूरी है। लेकिन पारिवारिक सुख से मन संतुष्ट रहेगा। सभा और सोसाइटी में जाने का अवसर मिलेगा जहां आपका मान सम्मान बढ़ेगा, धर्म के प्रति रुचि बढ़ेगी, मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहेगा। और सितारे ये संकेत दे रहे हैं कि आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, परिश्रम और मेहनत का फल प्राप्त होगा। क्या करें? किसी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करें। क्या ना करें? गुप्त रूप से कोई कार्य नहीं करें। क्या उपाय करें? सिंह राशि वालों, आज माँ भगवती के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाएगा और वहीं बैठकर 27 बार या फिर 108 बार ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे इस मंत्र का जाप करिए, कष्ट मिटेंगे। नमन और बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों, समय उत्तम, सितारों का शुभ संकेत, मनोरथ सिद्ध होंगे, मनोआवश्यकताओं की पूर्ति होगी, चीर परिचित अभिलाषा आज पूरी होगी। प्रतियोगिता हो, परीक्षा हो, वाद विवाद हो, विजय आप होंगे। ज्ञान विज्ञान में रुचि बढ़ेगी, धन की आवक रहेगी, मन प्रसन्न और प्रसन्न प्रसन्नचित रहेगा, संतुष्ट रहेगा, घर परिवार में मेलजोल बढ़ेगा, रुके हुए कार्य संपन्न होंगे और दिन बड़ा सफलता से बीतेगा। विद्यार्थी हैं, युवा है, शिक्षा के दृष्टिकोण से और कैरियर के दृष्टिकोण से आज का गोचर शुभता का संकेत दे रहा है। क्या करें?
यदि आप अनुकूल कोई स्थानांतरण करना चाहे या परिवर्तन करना चाहे तो गोचर ठीक है। क्या ना करें, बुजुर्गों की सलाह को अनदेखा नहीं करें। क्या उपाय करें? तो आज श्रद्धानुसार हरा चारा गाय को डालना बड़ा शुभ रहेगा, ये अद्भुत रहेगा आपके लिए। नमन बात करते हैं आज की यात्रा की। दक्षिण दिशा की यात्रा कारोबार के दृष्टिकोण शुभ और मंगलमय रही। और आज के दिन अदरक चबाते हुए यात्रा पे जाए तो यात्रा में कष्ट कम आएगा। किसी भी दिशा में जाए, लेकिन सर सर्वप्रथम आज घर से बाहर निकलते ही सात कदम दक्षिण दिशा में जाए और राइट टर्न करके जिस दिशा में भी यात्रा करना करिएगा कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों, गणनाओं की बात कर रहा हूँ और गणनाएं आज इस संकेत दे रही कि सावधानी अपेक्षित है। बहुत जरूरी है आज कानून के साथ खिलवाड़ नहीं करें। बहुत जरूरी है आज विवादित चीजों को से अपने आप को दूर रखना। बहुत जरूरी है आप सरकारी संस्थाओं के साथ कोई भी लापरवाही नहीं करें, क्योंकि अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, नुकसान की संभावना है। आज वाहन को भी सावधानी से चलाना होगा, खर्चा बढ़ सकता है। मित्र और परिजन स्वार्थी सिद्ध होंगे, मानसिक तनाव है और कार्यों में अवरोध है और कानूनी झमेलों से दूर नहीं रहे तो परेशानी भी है। विद्यार्थी, युवा, कलाकार और खिलाड़ियों के लिए आज का दिन परिश्रम, मेहनत और संघर्ष का संकेत दे रहा है। इसमें आप लापरवाही नहीं बरतें। क्या करें? थोड़ा सा सफलता के लिए वाणी की अनुकूलता बना के रखें। क्या ना करें, लिखित रूप से पेपर में कोई समझौता नहीं करें। क्या उपाय करें? आज प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में सूर्य उदय से पहले घर के मुख्य द्वार पर शुद्ध गाय की घी का दीपक बनाकर रखेंगे तो दिन बहुत अच्छा बीतेगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों, सितारों की चाल अनुकूल, सितारे पूर्ण लाभ और सफलता का संकेत दे रहे हैं। सभी महत्वपूर्ण कार्य बनेंगे। व्यवसायिक और आर्थिक क्षेत्र में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे और नौकरी में अनुकूलता आएगी और मानसिक तनाव दूर होगा। मन में उल्लास और प्रसन्नता होगी, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, मान सम्मान बढ़ेगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, खिलाड़ी हैं, कलाकार हैं, अनावश्यक परेशानी से छुटकारा, कार्य बनेंगे और सफलता भी मिलेगी। क्या करें? तो बहुत जरूरी आज अपने कामकाज में अपनों का साथ लीजिए, अपनों की सुनिए, क्वालिटी अच्छी आएगी। क्या ना करें, किसी के कार्य में दखलंदाजी नहीं करें। क्या उपाय करें? वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन श्रद्धानुसार साबुत मसूर किसी मंदिर में या फिर सफाई कर्मचारी में दान दीजिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं धनु राशि की। धनुराशि वालों, समय शुभ, सितारों का शुभ संकेत। जिस तरह के घर योगा होगा, चित्त में प्रसन्नता अनुभव करेंगे, मन बड़ा संतुलित रहेगा, निर्णय क्षमता अच्छी रहेगी और लिए गए निर्णय की वजह से कार्य में सफलता मिलेगी, लाभ मार्ग प्रशस्त होगा, आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी, परिवार और स्वजनों से मेल मिलाप बढ़ेगा, मनवांछित वस्तु और फल की प्राप्ति होगी। गोचर पूर्ण सफलता और लाभ का संकेत दे रहा है। गोचर अनुकूल, रहन सहन और खान पान के स्तर में उत्तमता आएगी। आप विद्यार्थी, आप युवा, कलाकार और खिलाड़ी हैं तो विघ्न और परेशान है छुटकारा और सफलता की ओर आपका कदम बढ़ेगा। क्या करें? महत्वपूर्ण कार्य वार्ता से संपन्न करने का प्रयास करें। क्या ना करें, किसी का फायदा उठाने का प्रयास ना करें। क्या उपाय करें धनराशि वालों, आज श्रद्धा अनुसार साबुत हल्दी किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में दीजिएगा, मंगल ही मंगल है। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों, परिस्थितियां में सुधार होगा और परेशानी से मुक्ति मिलेगी और प्रयास सार्थक होंगे। मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा और मित्रों के सहयोग से धन संबंधी मसले हल होंगे। नौकरी और व्यवसाय में स्थिरता आएगी। आय मध्यम जरूर है लेकिन गुजारे लायक धन की प्राप्ति होगी। परिस्थितियां ठीक है, स्वास्थ्य भी ठीक है, पिता का पूर्ण सहयोग है, आशीर्वाद है, प्यार है और पैसा भी है, तो गोचर ठीक है। क्या करें, पारिवारिक आवश्यकताओं पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। क्या ना करें, आलस से अपना काम न बिगाड़े। क्या उपाय करें मकर राशि वालों, गरीब निर्धन बच्चों को आज कुछ खाने पीने का सामान या वो खुश हो इस तरह की कुछ वस्तुओं का दान करिए। खिलौने हो गए, कपड़े हो गए, कॉपी पेंसिल हो गया, गरीब को सहायता देना मकर राशि वालों के लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों, ग्रह गोचर की स्थिति प्रतिकूल है, गोचर अनुकूलता का संकेत नहीं दे रहा है। आज थोड़ी सी परेशानी आ सकती है आपकी कार्यशैली की वजह से। सरकारी अफसरों से उलझना नुकसान का संकेत नजर आ रहा है। सरकारी अफसरों से वाद विवाद न बढ़ाएं, अन्यथा कामों में बाधा उत्पन्न होगी। गुप्त शत्रु, गुप्त रोग आपको परेशानी दे सकता है, इसलिए मदिरा से दूर रहने का प्रयास, नशा नहीं करें, नुकसान है मित्र आज आपको। किसी नए कार्य में पूंजी निवेश करना उचित नहीं रहेगा आज के दिन। तथाकथित मित्रों से धोखा और धन की हानि की संभावना भी है। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, सावधानी अपेक्षित है मित्र। नमो नारायण। क्या करें, बहुत जरूरी है किसी जरूरतमंद की दवाई की मदद करिएगा, ईश्वर आपकी मदद भी करेगा। क्या ना करें, आवश्यकता से अधिक दूसरों पर विश्वास करना आज नुकसानदायक रहेगा। क्या उपाय करें, हरे आंवले, जरूरतमंद व्यक्ति को हरे आंवले या किसी मंदिर में आंवले का दान देना बहुत शुभ रहेगा कुंभ राशि वालों के लिए। नमो नारायण। बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, समय शुभ और उत्तम, प्रयोजन सिद्धि में कोई रुकावट नहीं होगी, रुका हुआ धन प्राप्त होगा और शत्रु अपनी यो, योजना में असफल होंगे। कारोबार में उन्नति, नौकरी में अनुकूलता और अधिकारी वर्ग का पूर्ण सहयोग मिलेगा, धन मिलेगा, प्यार मिलेगा और पैसा भी मिलेगा। आप विद्यार्थी, आप युवा और कलाकार और खिलाड़ी हैं तो आज आपके प्रयास सार्थक होंगे। क्या करें, बहुत जरूरी है व्यवसाय में सहज रहना, निर्णय लेते समय थोड़ा सा संतुलित रहना आज बहुत जरूरी। क्या ना करें, शत्रु को बढ़ावा नहीं दें। क्या उपाय करें, आज किसी भी मंदिर में केसर का श्रद्धानुसार दान देना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं आज के उपाय की। बहुत से लोग उनका सब बहुत परिश्रम करते हैं, बहुत संघर्ष करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन व्यवसाय में सफलता नहीं मिल रही। क्या करें, शनिवार के दिन सूर्य उदय से पूर्व एक पीपल का ताजा पत्ता तोड़कर लाई, जल गंगा जल पंचामृत से पवित्र कर दी, अनामिका अंगुली से कुमकुम से उस पत्ते पर स्वस्तिक बना लीजिए, चौकी पर रख दीजिए, सदा पर धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें, पंचोपचार पूजन करें। एक माला SHANI गायत्री के बाद इस पत्ते को अपने पर्स में रख दीजिएगा। SHANI गायत्री गूगल पे मिल जाएगी। हर शनिवार को पहला वाला पत्ता प्रवाह कर दीजिए या भगवान शनिदेव के श्री चरणों में रख दीजिए और नया पत्ता रखना, ऐसा करके देखेगा सारे कष्ट मिटेंगे और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। ये था राशिफल, उपाय, ये सारे मेरे अनुभव है साथियों। मैं कोई दावा, कोई विवाद और कोई तर्क नहीं करता हूँ। मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। नमो नारायण। इन तीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित-, जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं। मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गौ माता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गौ माता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, मेरी गौ माता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गौ माता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में daati maharaj आज की सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा में ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा कर रहा हूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं। मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए। पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, SHANI भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि SHANI भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, daati maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।